Hello everyone, welcome to SSC simplified. इस सीरीज में हम January to June तक के सिक्स मंथ के current affair कर, कवर करेंगे with the help of MCQ. हम मोर देन 400 एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। ये लेक्चर इस सीरीज का सेकंड पार्ट है। क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। हमारे जो यूनियन एचआरडी मिनिस्टर हैं, human resource and development minister, उन्होंने एक प्रोग्राम लॉन्च किया था, online masters programme to strengthen Bharat पढ़े ऑनलाइन। आपको बताना ये किस यूनिवर्सिटी का प्रोग्राम था? ये था Indira Gandhi national open university का प्रोग्राम। और जो हमारे ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्टर हैं उनका नाम है रमेश पोखरियाल। साइक्लोन अम्फन जो कि इंडिया के ईस्ट में टकराया था between Digha in West Bengal and Hatiya island in Bangladesh. आपको बताना है अम्फन नाम किस कंट्री ने प्रपोज किया था? ये किया था थाईलैंड ने। थाईलैंड की कैपिटल का क्या नाम क्या है? बैंकॉक। इसके अलावा ये आसियान कंट्री का भी मेंबर है। आसियान में टोटल टेन मेंबर है, टेन कंट्रीज मेंबर है। आपको आसियान की फुल फॉर्म याद करनी है, देखनी है, और जो टेन कंट्रीज है उनको मैप में लोकेट करना है और याद करना है। Ministry of labour and employment, इन्होंने डिसाइड किया है to reduce the employees provident fund contribution to, यानी कितना रिड्यूस किया है इन्होंने, अब कितना कंट्रीब्यूशन होगा from the existing twelve percent for three months till July twenty twenty two तक के लिए, सॉरी ट्वेंटी ट्वेंटी तक के लिए। तो ये किया इन्होंने टेन परसेंट रिड्यूस करके टेन परसेंट कर दिया है। और जो लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर हैं ये हैं संतोष कुमार गंगवार। ये स्टेट मिनिस्टर हैं पर इनको इंडिपेंडेंट चार्ज मिला हुआ है इस मिनिस्ट्री का। आपको उस बैंक का नाम बताना है जो फर्स्ट है इंडिया में जिसने इंट्रोड्यूस किया है video KYC facility for savings account customers. Bank का नाम है कोटक महिंद्रा बैंक। उस पर्सन का नाम बताओ जिनको अभी अपॉइंट किया है as the chairman of NABARD till July 2022 तक के लिए। तो ये हैं गोविंदा राजुलू चिंताला। देखो जो नाबार्ड है ये एस्टेब्लिश हुआ था 1982 में, और नाबार्ड की फुल फॉर्म है national bank for agriculture and rural development. Savita Kumari and Ankit Sisodia जिनको अभी सस्पेंड किया है नाडा ने, तो आपको बताना ये किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड थे? ये थे पावर लिफ्टिंग से रिलेटेड। अब नाडा की फुल फॉर्म क्या है? National anti doping agency. ऐसी ही वर्ल्ड में एक एंटी डोपिंग एजेंसी है जिसका नाम है वाडा। अब याद करने का एक सिंपल सा तरीका है, नाडा बैन क्यों करती है? इन्होंने ड्रग्स लिया होगा कुछ अपनी पावर बढ़ाने के लिए, एनर्जी बढ़ाने के लिए, ताकि दूसरे एथलीट हैं उनसे आगे निकल पाए। तो आप याद कर सकते हो पावर बढ़ाने के लिए इन्होंने ड्रग्स लिया था, पावर लिफ्टिंग से रिलेटेड है, और नाडा ने बैन कर दिया है।
उस कंट्री का नाम बताओ जिन्होंने अभी अपना एक न्यू पॉलिटिकल मैप अप्रूव किया है और उसमें इंक्लूड किया है इंडिया के लिपुलेख, काला पानी एंड लिम्पियाधुरा। तो ये कंट्री है नेपाल। नेपाल के जो पीएम है वो है केपी ओली और यहाँ की जो कैपिटल है उसका नाम है काठमांडू। आजकल वैसे भी काफ़ी अपोजिट स्टेटमेंट दे रहे हैं, इंडिया के खिलाफ काफ़ी स्टेटमेंट दे रहे हैं केपी ओली। नेक्स्ट है, उस प्रोग्राम का नाम बताओ जो लॉन्च किया for online education class first to twelfth तक के लिए अंडर आत्मनिर्भर भारत अभियान। तो इस प्रोग्राम का नाम है पीएम ई विद्या। एजुकेशन से रिलेटेड है और नाम क्या है? ई विद्या। उस कंट्री का नाम बताओ जिसने डेवलप किया है एक इंटेलिजेंट ब्रेसलेट। ब्रेसलेट का नाम क्या है? I feel you, जो हेल्प करेगा यूजर को रेस्पेक्ट सोशल डिस्टेंसिंग रूल्स। यानी इसमें क्या होगा, जैसे ब्रेसलेट पहन रखा होगा सिटीजन्स ने और जब वो किसी के पास जाएंगे, एक जो डिस्टेंस होगा उससे ज़्यादा नज़दीक जाएंगे तो ये अलर्ट करेगा। तो ये डेवलप किया है इटली ने। इटली की कैपिटल क्या है? रोम, और ये यूरोप कॉन्टिनेंट में सिचुएटेड है। नेक्स्ट है union health and family welfare minister Harshvardhan, उन्होंने डेडिकेटेड किया है कोविड नाइन्टीन टेस्टिंग मशीन को टू the nation. तो कोविड नाइन्टीन टेस्टिंग मशीन, इसका नाम क्या है? कोबास 6800। सेंट्रल गवर्नमेंट है, इन्होंने डिक्लेयर किया है one nation one ration card system to completely roll out at all UTs and state. तो ये कब से लागू हो जाएगा सभी स्टेट्स और यूटीज में? ये हो जाएगा मार्च 2021 से। इसमें एक ही राशन कार्ड आपके कंप्लीट नेशन में वैलिड होगा। रॉबर्टो एवेडो, इन्होंने अनाउंस किया है रेजिग्नेशन, अपना रेजिग्नेशन दिया है। आपको बताना है ये डायरेक्टर जनरल थे किस वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन के? ये थे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। देखो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कब बनी थी? 1995 में एस्टेब्लिश हुई थी। आपको नाम बताना कंट्री का जिसने जो जीती है first edition of FIDE chess dot com online nation cup 2020। तो ये कौन से कंट्री ने जीता है? ये है जीता है चाइना ने। मी अन्नपूर्णा एक इनिशिएटिव है, लॉन्च किया फॉर फार्मर्स वेलफेयर। किस स्टेट ने लॉन्च किया ये? ये किया है महाराष्ट्र ने। मी अन्नपूर्णा स्कीम महाराष्ट्र ने लॉन्च करी है। इसके अलावा महाराष्ट्र की कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। जैसे यहाँ के जो सीएम है वो है उद्धव ठाकरे।
और गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी। इसके अलावा इन्होंने एक एक्ट था वो मॉडिफाई किया है, एक्ट का नाम है scheduled tribe and other traditional forest dwellers act 2006। ये एक्ट महाराष्ट्र ने मॉडिफाई किया है। इस एक्ट में पहले क्या था कि जो ट्राइबल एरियाज में जो लोग रहते हैं उनको कुछ एडिशनल राइट्स मिले हुए थे, जैसे वहाँ पे कोई फैक्ट्री सेटअप करना चाहता है या फिर गवर्नमेंट कुछ प्रोग्राम बनाना चाहती है जैसे डैम का या फिर कोई और डेवलपमेंट प्रोग्राम, तो इसके लिए उनको पहले ग्राम सभा से परमिशन लेनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेटअप की एक नई body rice export promotion forum REPF to promote rice export. तो जो ये आरईपीएफ है ये किस बॉडी के अं-, अंडर काम करेगी, किस बॉडी का सपोर्ट होगा? ये होगा APEDA। APEDA क्या है? Agricultural and processed food product export development. आपको बताना है जो फॉलोइंग स्टेट्स हैं उनमें से फर्स्ट स्टेट कौन सा है जिसने लॉन्च किया है एफआईआर आपके द्वार योजना। तो ये है मध्य प्रदेश। एफआईआर की फुल फॉर्म क्या होती है? First information report. और मध्य प्रदेश के बारे में कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। एक तो यहाँ के जो गवर्नर है, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल, इनके पास यहाँ का एडिशनल चार्ज है। इसके अलावा ये यूपी की भी गवर्नर है। और यहाँ के जो सीएम है वो है शिवराज सिंह चौहान। और मध्य प्रदेश ने एक और योजना बनाई थी, रोजगार सेतु योजना। ये इन्होंने जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं उनको एम्प्लॉयमेंट देने के लिए, उनको सपोर्ट करने के लिए योजना बनाई थी। इसके अलावा यहाँ के जो पहले, इससे पहले जो गवर्नर थे लालजी टंडन, वो एक्सपायर हो गए थे फर्स्ट जुलाई ऑफ 2020 को। आपको बताना है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ उड़ीसा के हेल्पलाइन का क्या नाम है, which was launched by HRD minister Ramesh Pokhriyal to relieve the distress of student community. तो इस हेल्पलाइन का नाम है भरोसा। उस पोर्टल का नाम बताओ जो लॉन्च किया है recently union ministry of micro small and medium enterprises ने, इसका नाम है चैंपियन। देखो चैंपियन पोर्टल में क्या होगा, बाय यूज ऑफ टेक्नोलॉजी जैसे आईटी, इस टाइप का यूज करके जो micro small and medium enterprises होते हैं उनको सपोर्ट करना, उनको गाइड करना, इंफॉर्मेशन देना, इस टाइप से सपोर्ट करेंगे। कालराज मिश्रा मिनिस्टर है union ministry of micro small and medium enterprises के, एमएसएमई के। उस सिटी का नाम बताओ which has launched initiative named Pranvayu to monitor blood oxygen level and heart rate of patient जो शो कर रहे हैं इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेस आईएलआई। किस सिटी में लॉन्च हुआ है प्राणवायु? ये हुआ है बेंगलोर में। बेंगलोर कहाँ की कैपिटल है? कर्नाटका की।
कर्नाटका के सीएम का क्या नाम है? बी एस येदियुरप्पा। और गवर्नर है यहाँ के वाजू भाई वाला। इंडिया के फर्स्ट टेनिस प्लेयर का नाम बताओ जो जीते हैं Fed Cup Heart Award 2020 for Asia Oceanic zone. ये Sania Mirza. What is the name of non invasive bi level positive airways pressure BiPAP ventilator? ये एक वेंटिलेटर का नाम है जिसे डेवलप किया है C S I R National Aerospace Laboratory. इसका नाम है स्वस्थ वायु। अब सी एस आई आर की फुल फॉर्म क्या है? Council for Scientific and Industrial Research. आपको नाम बताना है मिशन का जिसे लॉन्च किया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने to send medical aid to five island nations in Indian Ocean. Mission का नाम है मिशन सागर। और ये मिशन किसने कंप्लीट किया था? I N S Kaveri. इसमें फाइव कंट्रीज थे जिनको फूड एंड मेडिकल सप्लाई दी थी और ये कोरोना वायरस पेंडेमिक के टाइम पे दी गई थी। और जो फाइव कंट्रीज हैं उनके नाम है Maldives, Mauritius, Madagascar, Comoros, Seychelles. Narendra Dhruv Batra जो कंटिन्यू हुई है as a president till May 2021 तक के लिए International Federation of which sports, किस स्पोर्ट्स के ये प्रेसिडेंट बने हैं? तो ये हॉकी। नाम बताना है automated contactless ultraviolet sanitization cabinet का, जिसे डिजाइन किया गया है to sanitize electronic gadget and currency notes etcetera. और डिजाइन किन्होंने किया है? हैदराबाद में बेस्ड है रिसर्च सेंटर इमारत ऑफ डीआरडीओ। इस automated contactless ultraviolet sanitization cabinet का नाम है ध्रुव। और ये किसने डेवलप किया है? डीआरडीओ के रिसर्च सेंटर इमारत ने। डीआरडीओ के बारे में देख लेते हैं। इसके जो चेयरमैन है उनका नाम है जी सतीश रेड्डी। आपको नाम बताना है इंडिया के उस फर्स्ट स्टेट का जिसने प्रोवाइड करी है facility of bed with ventilators hospitals में of each and every district, यानी सभी डिस्ट्रिक्ट में स्टेट के अपने। ये क्या है? उत्तर प्रदेश ने। उत्तर प्रदेश के बारे में एडिशनल इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। जैसे यहाँ के सीएम का नाम क्या है? योगी आदित्यनाथ जी यहाँ के सीएम है। और यहाँ की जो गवर्नर है वो है आनंदीबेन पटेल। पहले ही बताया था इसके, इनके पास इसके अलावा मध्य प्रदेश का भी एडिशनल चार्ज है। और यहाँ की जो कैपिटल है वो है लखनऊ में, और जो हाई कोर्ट है वो है इलाहाबाद में।
जिसे आप प्रयागराज के नाम से जानते हैं। इसके अलावा इन्होंने 800 किलोमीटर का हर्बल रोड इनिशिएटिव स्टार्ट किया है along the national and state highways. उस इंडियन एयरपोर्ट का नाम बताओ जिसने जीता है Skytrax award 2020 for best regional airport in India and Central Asia. इस एयरपोर्ट का नाम है केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। ये कहाँ पर है? ये है बेंगलोर में। ये बेंगलोर की स्टेट की कैपिटल है, कर्नाटका की। आज के लिए इतना ही। Thank you. For more updates join our telegram group SSC simplified. Thank you.